यदि आपको भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाना है तो आप आए हैं बिल्कुल सही वीडियो पे। हम इस वीडियो पे आज चर्चा करने वाले हैं कि ऑनलाइन कैरेक्टर सर्टिफिकेट घर बैठे कैसे बनाएंगे। जी हाँ फ्रेंड, ऑनलाइन कैरेक्टर सर्टिफिकेट किस प्रकार से बनाना है स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताया गया है। यदि आप पूरा वीडियो को देखते हैं तो आप खुद से अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना सकते हैं। यदि चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। हम इसी तरह वीडियो आपके सामने लेकर के आते रहेंगे। यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है फ्रेंड। तो चलिए हम बात कर लेते हैं। देखिए, ऑनलाइन कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाने के लिए आपका ये हो गया मेन पेज, ये मेन होम पेज आपका यही रहेगा। यदि आप ऑनलाइन से कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाते हैं फ्रेंड तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक आईडी क्रिएट करना होगा। जी हाँ फ्रेंड, आप जैसे इस पेज पे आ जाते हैं तो इस पेज में आने के बाद आपको एक आईडी क्रिएट करना होगा। आईडी किस प्रकार से क्रिएट करना है चलिए हम वीडियो, वीडियो में आपको बता रहे हैं। आपको भी पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको सारा चीज़ पता चल जाएगा। इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका हम लिंक दे देंगे होम पेज का, आप डायरेक्ट यहाँ आके डायरेक्ट होम पेज में आके इसका काम कर सकते हैं फ्रेंड। आप यही इसका मेन वेबसाइट है और यहीं से आप सारा काम कर सकते हैं। तो जी हम जैसे आपको बताएं कि पहले इसमें आपको आईडी क्रिएट करना होगा, तो आईडी किस प्रकार से क्रिएट करना है सारे चीज़ को हम चर्चा करने वाले हैं। तो यदि आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए, वीडियो को लाइक नहीं किए तो जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए। और चल चलिए बढ़ते हैं हम लोग मुद्दे की तरफ। जी हाँ फ्रेंड, यदि आप किसी भी ज़िले से हैं तो आप इसी पोर्टल के माध्यम से कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना सकते हैं। तो इसके लिए हमको यहाँ क्रिएट करना होगा नया आईडी, ठीक है। आप देखिए ये आईडी कोई भी क्रिएट कर सकते हैं, ये सेल्फ आईडी हो सकता है, कोई भी आदमी आराम से बैठे घर बैठे इसको क्रिएट कर सकता है। एक आईडी अगर आप क्रिएट करते हैं तो एक आईडी से छः सात को आराम से आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना सकते हैं। जी हाँ, ये पर्सनल भी है और इसमें आप बहुत सारा कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना सकते हैं एक ही आईडी से। जी हाँ, तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं वो लिखा गया है, इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो हम आ जाते हैं इस वेबसाइट पे। यहाँ पे हमें पर्सनल डिटेल्स मांगा जाता है, जिसका यहाँ पे आईडी बनेगा उसका यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स मांगा गया। बहुत ही सिंपल है, आप यदि इसको देखते हैं तो आप खुद से इसको भर पाएंगे। सिक्योरिटी रीज़न के लिए हमने कुछ वर्ड को हाइड करके रख दिया, यानी कुछ वर्ड को छुपा के रखे हैं यूट्यूब का गाइडलाइन के अनुसार। तो आप अपने अनुसार इसको आराम से भर लीजिए, क्योंकि इसको आप भरिएगा तो ही आपका मतलब आईडी क्रिएट होगा। तो चलिए हम शॉर्टकट आपको बता देते हैं। देखिए मध्य नाम में जो है वहाँ यदि आपका नाम मध्य नाम में बीच का नाम दे दीजिए, फर्स्ट नेम में अपना पहला नाम दे दीजिए और लास्ट नाम में अपना अंतिम का नाम दे दीजिए। यदि आपका नाम शॉर्टकट में है अरुण कुमार, यदि आपका नाम शॉर्टकट में है अरुण कुमार तो आप फर्स्ट में अरुण लिखिए और लास्ट में कुमार लिखिए, बीच वाला छोड़ दीजिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, आधार संख्या डालना है, जेंडर आपका सिलेक्ट करना है, आपका कौन सा जेंडर है।
जैसे फ्रेंड ये पर्सनल डिटेल्स जो भी आपसे पूछा गया है, यदि इस पर्सनल डिटेल्स को आप फिलअप कर देते हैं तो इसी आईडी से आप कम से कम 10-15 को आराम से character certificate क्रिएट कर सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन के माध्यम से character certificate बनाते हैं तो आपका दो से चार दिन में character certificate बन के रेडी हो जाएगा। character certificate जब रेडी हो जाएगा तो आपको कहाँ जाना है, क्या प्रोसेस है, सारा चीज़ हम इस वीडियो में क्लियर किए हैं, इसीलिए वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें। तब तक यहाँ पे आप अपना आईडी क्रिएट कर लीजिए, क्योंकि आईडी बनाना बहुत कंपलसरी। यदि आप आईडी को नहीं क्रिएट करते हैं तो आप character certificate घर बैठे नहीं बना सकते हैं। और यदि आप इसी चीज़ को कोई दुकानदार से कराते हैं तो आपका एक सौ रुपया चार्ज ले लेगा। यदि आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपका एक सौ रुपया बच जाएगा। देखिए, character certificate का ज़रूरत हर एक इंसान का है। जो भी इंसान स्टूडेंट लाइफ में है या जो भी कहीं जॉब करना चाहते हैं या कोई काम करना चाहते हैं, चेन्नई, मुंबई, दिल्ली और बहुत जगह पे character certificate अभी मान्य कर दिया है। तो character certificate बनाने का बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप इस वीडियो को देखते हैं तो अपने मोबाइल फ़ोन से आप खुद से character certificate बना सकते हैं। कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका मतलब साइट का लिंक मिल जाएगा, आप वहीं से क्लिक करके डायरेक्ट होम पेज में आ जाएंगे और वहीं से आपको आईडी क्रिएट करना है। आईडी किस प्रकार से क्रिएट करना है चलिए हम यहाँ आपको बता रहे हैं। पर्सनल डिटेल्स आपका भरना है, आधार नंबर भरना है, नाम भरना है, जेंडर भरना है, मोबाइल नंबर देना है, डेट ऑफ बर्थ आपको देना है। फिर उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यदि आपके पास मोबाइल नंबर और कोई है तो उस नंबर को भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, दे सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं। बस इतनी ही डिटेल्स फिलअप करना है, आपका पर्सनल आईडी क्रिएट हो जाएगा। जी हाँ, और एक चीज़ होता है फ्रेंड, इसमें पर्सनल आईडी यदि यदि आप क्रिएट करते हैं तो यहाँ पे वो चीज़ मांगा जाएगा आपसे, आपका डिटेल्स भी मांगा जाएगा। आपको पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करना है एड्रेस के साथ, आपका जो ग्राम, पोस्ट, पंचायत सारा चीज़ आपको यहाँ पे लगने वाला है, आपका ज़िला भी लगेगा और आपका ब्लॉक भी लगने वाला है। यदि आप सारे चीज़ को फिलअप करके आप यहाँ आईडी क्रिएट कर लेते हैं तो इससे आप बहुत सारा character certificate बना सकते हैं। character certificate बनाने का नियम बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है फ्रेंड। यदि आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपको हम पूरा जानकारी देंगे कि आप character certificate खुद से अपने ही फ़ोन से कैसे बनाएंगे। यदि आपके पास सर्वर कैफ़े है तो आप बिल्कुल इस वीडियो को लाजमी देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। यदि आपको कोई, यदि आपके मन में कोई सवाल है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कमेंट आपके लिए खुला हुआ है। तो हम पहले बात कर लेते हैं आपसे क्या आईडी आपको क्रिएट करना है। तो जैसे जैसे देखिए सारा चीज़ को हम यहाँ पे फिलअप कर लिए हैं, ये मोटा मोटी मेरा सब फिलअप हो ही गया है। तो यहाँ सब फिलअप करने के बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारा चीज़ पूछा जा रहा है, इसीलिए थोड़ा यहाँ पे भरने में आपको टाइम लगने वाला है। जैसे आप personal personal details fill up कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे देखिए पूछा जाता है आप किस थाना से बिलोंग करते हैं, आप अपना थाना यहाँ पे एंटर कीजिए। यानी हाँ, जो व्यक्ति बना रहा है उसका यहाँ पे लगेगा, आवेदक का भी नहीं लगेगा, ये बस अभी आईडी क्रिएट हो रहा है, ठीक है ना फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी रीज़न के लिए यदि आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसके लिए आप यहाँ कुछ रख सकते हैं।
तो इसको रखने के बाद इसका दो गो रखना होगा, एक गो रखने से आपका नहीं होगा, इसमें आपको दो गो रखना होगा। आपको आईडी किस प्रकार से बनाना है, देखिए एगो मेरा हो गया, अब दूसरा इसको रखना है। देखिए फ्रेंड, पहले आपको पर्सनल डिटेल्स आप जैसे फिलअप कर देते हैं तो उसके बाद आपको ओटीपी से लॉगिन करना होगा। जैसे आप ओटीपी लॉगिन कीजिएगा तब आप मतलब कस्टमर का बना सकते हैं, यदि यानी कोई भी आदमी का अप्लाई कर सकते हैं कैरेक्टर सर्टिफिकेट। इसमें अप्लाई करने के लिए सिंपल से आपका आधार कार्ड लगने वाला और एक कॉपी फ़ोटो लगेगा। तो आप बने रहें इस वीडियो पे, कहीं भी वीडियो को स्किप ना करें। यदि आप इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आप मेरे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यदि आपके पास भी सीएससी सेंटर है तो बिल्कुल इस चैनल को मेरा सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सीएससी से आने वाले सारे सर्विसेज के बारे में हम लाइव डेमो दिखा देते हैं इस यूट्यूब चैनल में। और यहाँ पे आ जाना है आपको, यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड बनाना है। आईडी और पासवर्ड किस प्रकार से बनाना है सारा चीज़ हम इस वीडियो में बता देते हैं। आप यहाँ थोड़ा जो गौर से देखिए, जैसे आप आईडी क्रिएट करें, देखिए आईडी आप इस प्रकार से बना सकते हैं। आईडी यहाँ देखिए, यानी अगर आपका नाम सामी है तो सामी लिख के एट द रेट एक दो तीन इस प्रकार से आपका आईडी बनेगा और आपका पासवर्ड जो चाहे आप रख सकते हैं। देखिए नाम आपका ले लीजिए, फर्स्ट लेटर बड़ा लीजिए, उसके बाद छोटा लीजिए, उसके बाद फिर छोटा लीजिए, उसके बाद फिर छोटा लीजिए, उसके बाद फिर छोटा लीजिए, फिर एट द रेट देखिए कोई भी संख्या डाल दीजिए, आपका आईडी इससे बन जाएगा। फिर पासवर्ड आप उन्हीं उसी के अनुसार कुछ यूनिक पासवर्ड आपको रखना होगा, तब जाके आपका मतलब इसमें क्रिएट होगा, नहीं तो आप इसमें क्रिएट नहीं कर सकते। जैसे ये हो गया तो चलिए आप लॉगिन कर लेते हैं, ओटीपी वेरीफाई हो गया, अब मेरा आईडी क्रिएट हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं मेरा आईडी क्रिएट हो गया है। आईडी आप ऊपर में देख सकते हैं, आईडी दिया गया है और नीचे कैप्चा मांग रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे कैप्चा को फिलअप करके अब हमको क्या करना है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट को अप्लाई करना है। तो इसके लिए हमको लॉगिन में क्लिक करना है। जैसे हम लॉगिन में क्लिक करते हैं, देखिए फ्रेंड लॉगिन में जैसे हम क्लिक करते हैं तो मेरे सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। आप यहाँ सर्विसेज आया है, बहुत सारा सर्विसेज, आप यहीं से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जाना है कौन सी जगह पे, आपको हम बता देते हैं, वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें। तो आप देखिए फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ आया है नागरिक का नागरिक सेवा, नागरिकता सेवा पे जैसे आप आएंगे यहाँ पे आपको मिलेगा एगो ऑप्शन कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए। देखते हैं आप देख लीजिए यहाँ चरित्र प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र का अनु यहाँ पे बहुत सारा फैसिलिटी दिया गया है। तो आपको आना है इस जगह पे चरित्र प्रमाण पत्र जोड़े पे, ठीक है। चरित्र प्रमाण पत्र जोड़े पे आना है, इसमें आपको क्लिक करना है, इस पर आपको क्लिक करना है, चरित्र प्रमाण पत्र में आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा थोड़ा टाइम लेगा क्योंकि इसका साइट थोड़ा जाम चलता है फ्रेंड। बेहतर रहेगा आप इसमें रात में ट्राई कीजिए, यदि दिन में नहीं खुलता तो रात में ये खुल ही जाएगा। फिर ओके पे क्लिक करना, जैसे ओके पे क्लिक कीजिएगा थोड़ी देर टाइम लगेगा तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा।
अब यहाँ देखिए, सबसे पहले ऊपर से नीचे तक दिखा देता है आपको कौन कौन सा चीज़ यहाँ पे देना अनिवार्य है। तो फ्रेंड देखिए, सबसे पहले आप यहाँ पे पूछा गया है आई यू आई डी नंबर, यानी आपको सबसे पहले आधार कार्ड का संख्या ऊपर में डालना होगा। ये आधार कार्ड नंबर किनका डालना है? आवेदक, जिनका कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनेगा उनका ही आधार संख्या आपको ऊपर में डालना होगा। जी हाँ फ्रेंड, जिनका आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना रहे हैं उन्हीं का डिटेल्स आप हर जगह यहाँ पे फिलअप करना है। तो यू यू डी आई जहाँ पे लिखा हुआ है, यू आई डी आई जहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको डालना है कस्टमर, जो जिसका आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना रहे हैं उसका आधार संख्या डाल देना है। उसके बाद उसका नाम यहाँ पे डालना है। पहले आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा है प्रथम नाम, यानी पहला नाम उसका क्या है उसको डाल दीजिए। उसके बाद लिखा है क्या, मिडिल नाम और अंतिम नाम। तो देखिए अंतिम नेम में कोई नाम नहीं है इसका, डायरेक्ट इसका नाम जो है, तो अंतिम नाम में नाम नहीं आता, तो हम डायरेक्ट क्या करेंगे, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, मिडिल नेम को छोड़ देंगे, उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाला। उसके बाद यहाँ पे आ जाना है आपको माता पिता, जिसको अभी आप मतलब नाम रखना चाहते हैं, कैरेक्टर सर्टिफिकेट में आप जिसका भी नाम देना चाहते हैं उसको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। यदि पिता को सेलेक्ट करते हैं हम तो बोलेंगे आप पिता ही सेलेक्ट कीजिए, यदि पिता नहीं है तो माता जी को सेलेक्ट कीजिए। पिता जैसे सेलेक्ट करते हैं पिता का नाम नीचे आपको लिखना होगा। उसके बाद आपका पिताजी का नाम लिख देने के बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा कि आवेदक क्या देना चाहता है, Aadhaar card, voter card, ration card, passbook, जो चाहे दे सकते हैं, पासपोर्ट भी दे सकते हैं, Aadhaar card, voter card, PAN card, इसमें से कुछ भी दे सकते हैं। तो यहाँ पूछा गया आवेदक का कि आवेदक का यहाँ पे आधार कार्ड अगर सेलेक्ट किए तो उसका आधार कार्ड का नंबर आपको इस जगह पे डाल देना होगा। देखिए आधार कार्ड नंबर डालना कंपलसरी नहीं है, यदि आप डाल देते तो आपके लिए फ़ायदा ही रहने वाला है। उसके बाद कैलेंडर के माध्यम से यहाँ पे जो एप्लीकेंट है जिसका कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनना है उसका डेट ऑफ बर्थ हम सेलेक्ट कर लेंगे कैलेंडर के माध्यम से। जी हाँ फ्रेंड, कैलेंडर के माध्यम से ये सिलेक्ट किया जाएगा। यदि आप यहाँ लिखने चाहिएगा तो लिखाएगा नहीं। तो यहाँ पे क्या रहेगा, आवेदक जो है आवेदक का ही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है। उसके बाद नीचे फ़ोटो का ऑप्शन मांगा गया तो यहाँ पहले हम भर लेते हैं। यहाँ पे इस जगह पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूछा गया यदि आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेते हैं तो किस कारण आप उसको लेना चाहते हैं, यानी क्यों आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे पूछा गया। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख देते हैं जॉब के लिए। तो आप जिस जिस चीज़ के लिए आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए उस चीज़ के लिए आप यहाँ उसका नाम आराम से लिख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है या आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट को किस प्रकार लेना चाहते हैं, तो ईमेल भी लिख सकते हैं, बाय पोस्ट भी लिख सकते हैं या खुद जाके भी लिख सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं। वहाँ पे ऑप्शन दिया गया उसको सेलेक्ट कर लीजिए। हम ईमेल सेलेक्ट कर लिए। फिर हमें यहाँ पूछा गया आप अपना ईमेल नंबर एंटर कीजिए, तो हम अपना ईमेल यहाँ पे दे देते हैं। तो हम आपको भी सजेस्ट करेंगे कि आप भी वहाँ ईमेल ही दीजिए, क्योंकि ईमेल देने से आपका बढ़िया रहने वाला है।
ईमेल को आप जैसे वेरीफाई कर लीजिएगा पूरी तरह से। देखिए ईमेल को आप बारीकी से चेक कर लीजिए, यदि ईमेल में कोई दिक्कत होता है, यदि कोई गड़बड़ी होता है तो इसकी ज़िम्मेदार मतलब प्रशासन नहीं है, आप ही इसकी ज़िम्मेदार होंगे। तो आप ईमेल को बढ़िया से जांच करके ईमेल अपना दीजिए। उसके बाद नीचे आप अपना जिस भी व्यक्ति का character certificate बना रहे हैं उसी व्यक्ति का यहाँ पे नीचे मोबाइल नंबर दे सकते हैं, क्योंकि फ़ोन करेगा थाना से और आपको जाना है, मतलब आधार कार्ड और दो एविडेंस लेके और मुखिया से हस्ताक्षर मतलब मुखिया पहचान पत्र बना के आपको थाना जाना होगा। थाना में सारा चीज़ जमा कीजिएगा, तभी जाके आपका character certificate बनेगा। और हाँ, एक चीज़, इसके लिए एक रुपया भी किसी को चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ जैसे ही हो गया, हम आ जाते हैं नीचे, यहाँ पे हमको आधार कार्ड को अपलोड करना पड़े पड़ेगा। तो आधार कार्ड को यहाँ पे हम सेलेक्ट करके आधार कार्ड को यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। और वोटर कार्ड देखिए, हमको सिर्फ अपलोड करने के लिए बोला गया, सिर्फ आधार कार्ड अपलोड कर दिए हैं और एक, एक कॉपी फ़ोटो भी अपलोड कर दिए हैं। दो गो चीज़ यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा फ्रेंड, आपको आधार कार्ड और फ़ोटो दो गो चीज़ आपको यहाँ पे अपलोड करना कंपलसरी है। जैसे आप दोनों चीज़ को अपलोड करते हैं तो उसके बाद यहाँ पे देखिए जमा करे पे क्लिक कीजिएगा। अब एक बार बढ़िया से चेक कर लीजिए कि आपने सब कुछ सही से भरे हैं कि नहीं भरे। सब कुछ यदि आप सही भरे हैं तो आगे बढ़े पे क्लिक करके इस पर क्लिक करके फिर से आप आगे बढ़ सकते हैं। जैसे आप इस पर आ जाते हैं इस पेज पे, अब यहाँ पे पूछा गया है एप्लीकेंट, यानी जिनका भी character certificate आप बना रहे हैं उनका यहाँ पे मतलब डिटेल्स मांगा गया कि वो कहाँ से बिलोंग करता है, किस थाना से है, कौन सा पोस्ट है, क्या है नहीं। यहाँ पे उन्हीं का एड्रेस देना है जिनका कि character certificate बनाना है और जिनका बन रहा है। आपको यहाँ पे डाल देना है। देखिए आपको जो आधार कार्ड और वोटर आधार कार्ड और फ़ोटो ही अपलोड करना है, उसके सिवा कोई चीज़ अपलोड नहीं करना है। पहले एफिडेविट लग रहा था, अब एफिडेविट को हटा दिया गया है, अब एफिडेविट नहीं लग रहा है, अब डायरेक्ट यहाँ से बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ एप्लीकेंट जो भी है आपका, उस एप्लीकेंट का यहाँ पे आपको एड्रेस भरना है, यानी वो किस एड्रेस से एप्लीकेंट है वो एड्रेस आपको इस जगह पे डाल देना है। फिर पहला नंबर पे उसका आप ग्राम डाल सकते हैं, उसके बाद उसका पोस्ट डाल डालिए, उसके बाद उसका पंचायत डाल दीजिए, उसके बाद उसका शहर, यानी वो किस शहर से है, शहर गली वगैरह जो भी है। आप जो चीज़ जहाँ पे आपको लाल बटन दिख रहा है उसको भरना कंपलसरी है, जिसमें नहीं दिख रहा है उसको नहीं भी भरिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, जिसमें जिसमें लाल है भाई उसको भरना कंपलसरी। यदि उस चीज़ को आप नहीं भरते हैं तो आपको फिर से मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही सबमिट कीजिएगा सारा डेटा जितना भी आप यहाँ लिखे हैं सब उड़ जाएगा। तो बारीकी से आप चेक कर लीजिएगा, जो जो भी रेड बटन दिखा दिख रहा है सारा चीज़ को भरना कंपलसरी है। उसके बाद आ जाइए अपना ज़िला सेलेक्ट कर लीजिए। ज़िला जैसे सेलेक्ट कीजिएगा तो फिर यहाँ पे आपका प्रखंड पूछा जाएगा। जैसे आप प्रखंड सेलेक्ट कर लीजिएगा तो फिर आपका इस जगह पे कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे आपको नीचे क्या करना होगा, पिन कोड नंबर एंटर करना होगा।
जैसे आप पिन कोड नंबर को एंटर कर देते हैं तो आपको इसको फिर से सबमिट करना होगा। जैसे आप सबमिट करते हैं फ्रेंड, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए बने रहे, हम आपको दिखा रहे हैं। यदि आपको किसी प्रकार का एरर आता है तो आप समझ लीजिए, यदि आप फाइनल सबमिट करने के टाइम में यदि कोई एरर आके कट गया तो सबसे पहले आप अपने थाना प्रभारी से या थाना में जो भी होता है, मुंशी वगैरह जो भी है, आप जो ऑपरेटर होता है थाना में, उससे फ़ोन करके इस चीज़ को ज़रूर जान लीजिए कि आपका जो डेटा भेजा गया था वो सक्सेसफुली सबमिट हुआ है कि नहीं। क्योंकि फ्रेंड क्या होता है, बहुत सारा डेटा यहाँ से भेजा जाता है, जैसे ही फाइनल सबमिट करते हैं और वो कट जाता है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आपको भरना होगा ये, यदि आपने कोई क्राइम नहीं किए हैं तो उसको नो ही रहने दीजिएगा। और इसी टिक मार्क जो दिख-, दिखा गया है, ये टिक मार्क को ओके करना है और आपको पेश करे पर क्लिक करना है। यदि आपने कोई क्राइम नहीं किया तो ही टिक मार्क को क्लिक करके डायरेक्ट क्लिक कीजिए। यदि आपके नाम पे कोई केस है तो उसको वहाँ पे लिख सकते हैं। चलिए ये मेरा फाइनल सबमिट हो गया है। इस तरह से सबमिट हो जाएगा और यहाँ पे आपका प्रिंट आउट आ जाएगा। प्रिंट आउट को प्रिंट आउट करके कस्टमर के हाथ में दे सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।